दोस्तों चेकबाउंस के केस को जीतने के लिए क्या प्लेंटिफ मिंस परिवादी को कोट में अपने अकाउंट या फिर कैस बुक प्रोडूस करनी होती है एविडेंस के तोर पर इसके बारे में सरवोच्चे न्याले ने एक केस में क्या देश दिया है उसके बारे में डिट दोस्तो आज के समय चेक बाउंस के केसिज काफी अधिक बढ़ गए हैं क्योंकि जब भी हम लोग किसी परसन को पेमेंट देते हैं तो उस परसन से सेक्योरिटी के लिए एक चेक ले लेते हैं ताकि अगर वो परसन फ्यूचर में हमें हमारे पैसे देने से मना कर दे तो ऐसे म हम वो चेक अपने अकाउंट में डिपोजिट करवा करके वो पैसा वापस रिकवर कर सकते हैं अगर हम उस परसन से चेक नहीं ले तो ऐसे में हमें सिविल चूट फाइल करना होगा रिकवरी का और उसमें थोड़ा अधिक समय लगता है चेक बाउंस के केस की बजाए इसलि चेक बाउंस केस का एक ये भी फाइदा है कि हमें कोई भी अगर हमारे पास में रिटन में डोकुमेंट नहीं है कि हमने उस परसन को इतना अमाउंट इतनी डेट को दिया और उसके नीचे उसके अस्ताक्सर नहीं है तो ऐसे में हमें ऐसे किसी भी लिखा पड़त मिंस ज़ता होती है अदरवाइज सीविल सूट जीतना काफी मुश्किल हो जाएगा अगर हमारे पास में कोई भी एविदेंस नहीं हो तो इसलिए दोस्तों चेक बाउंस का केस इतना इजी प्रोसेस है इसलिए ही जब भी कोई परसन किसी को पेमेंट देता है तो उससे चेक ले deposit करवाता है तो वो check bounce हो जाता है check bounce होने पर court उस person को check के amount का double amount तक का fine लगा सकती है मिंस अगर एक लाक रुपए का check था तो court दो लाक रुपए देने के आदेश दे सकती है इसके अलावा दो वर्स की jail की सजा भी सुना सकती है और ये दोनों सजा भी एक साथ दी जा सकती है court के दोवारा दोस्तो चेक bounce के case में हम documentary evidence मिंस जो भी हमारे पास में अगर गोई written document है तो वो court के सामने बता सकते हैं इसके अलावा कोई भी अगर हमारे पास में witness है तो वो person भी court में जाकर के बता सकता है कि उन दोनों ने मेरे सामने ही ये transaction किया था तो इसलिए मैंने वो transaction होते हुए देखा है तो इस परसन चेक बाउंस का case फाइल करता है तो उसे अपने अकाउंट बुक या फिर cash book code के सामने बतानी होती या फिर नहीं बतानी होती उसके लिए आपको इस case को समझना होगा इस case में accused मिंस अभ्यूक्त ने plaintiff मिंस परिवादी से pesticide purchase किया जिसका अमाउंट देने के लिए अभ्यूक्त ने परिवादी को अपना चेक दिया तो उस चेक को जब परिवादी ने अपने bank में deposit करवाया तो अभ्यूक्त के account में पैसे नहीं होने की वज़े से वो चेक बाउंस हो गया जिसके बाद में परिवादी ने accused को notice भिजवाया लेकिन उस notice के बाद में भी अभ्यूक्त ने परिवादी को पैसे नहीं दिये जिसके कारण परिवादी को case फाइल करना पड़ा अभ्यूक्त के अगेंस्ट में जब case फाइल किया गया ट्रायल कोर्ट में तो ट्रायल कोर्ट नहीं है पाया कि अभ्यूक्त ने जान बूज करके अपने account में पैसे नहीं रखे जिसके कारण वो चेक बाउंस हुआ है तो ऐसे में ट्रायल कोर्ट ने accused मिंच अभ्यूक्त को दोसी मानते हु लेकिन session court ने यह कहा कि ट्रायल कोर्ट ने जो judgment दिया है वो गलत दिया है क्योंकि plaintiff मिंस परिवादी ने अपनी account book या फिर cash book court के सामने बताई ही नहीं कि उस person ने abuse को pesticide दिया था और उस pesticide के बदले में उसे amount लेना था और उसी के लिए ही वो चेक दिया गया था accused के द्वारा परिवादी को तो यह बात परिवादी ने ट्रायल कोर्ट में प्रूर नहीं की इसलिए अभ्यूक्त को बरी किया जता है यह आदेश दिया गया session court के द्वारा तो session court के इस आदेश के against में परिवादी ने high court के सामने appeal file की और high court ने यह कहा कि session court के द्वारा जो judgment दिया गया है वो बिल्कुल गलत है क्योंकि यहाँ पर plaintiff को account book या फिर case book देने की कोई भी आव सकता नहीं है क्योंकि यह कोई civil case नहीं है यह NI-138 का case है यहाँ पर अगर यह civil case होता तो फिर plaintiff को account book और case book evidence के तोर पर paste करने के आव सकता होती लेकिन NI-138 की cases में account book या फिर case book देने की कोई भी आव सकता नहीं होती है court में तो यह आदेश दिया गया high court के द्वारा और high court ने session court के आदेश को खारीच कर दिया और trail court के द्वारा जो आदेश दिया गया था उसे फिर से लागू किया तो ऐसे में accused ने high court के judgment के against में supreme court के सामने appeal file की और supreme court में यह कहा गया कि high court ने जो judgment दिया है उसको रद कर दिया जाना चाहिए जिसके बाद में supreme court ने सारे case का proper तरीके से सुनवाई की और supreme court ने finally यह पाया कि यहाँ पर accused person ने गलती की है और session court के द्वारा जो judgment दिया गया था वो भी बिल्कुल गलत है तो essay में trial court और high court के द्वारा same ही judgment दिया गया था तो वो बिल्कुल सही है और essay में accused को दोसी मानते हुए supreme court ने आदेश दिये कि accused person परिवादी को payment करे तो दोस्तों इस परकार से अगर आपका भी कोई case check bounce का होता है तो essay में आपको घबराने के आउसकता नहीं है अगर आप उसमें परिवादी है तो आपको अपना account या फिर case book evidence के तोर पर court में paste करने के आउसकता नहीं है और अगर आप accused means abuse है means आपके दुआरा जो check दिया गया था वो अगर bounce हुआ है तो फिर आपको ये prove करना होगा कि वो check आपने नहीं दिया था या फिर वो check जिस amount के बदले दिया गया था वो आपने उस person को वापस लोटा दिया था तो ये burden आपके उपर ही रहेगा तो दोस्तों I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा इसी परकार के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को like and share करना ना भूलें क्योंकि ऐसे informative वीडियो मैं आपके लिए daily लाता हूँ और अगर आपके कोई भी questions हो तो comment करके जरूर पूछें मेरी कोशिश रहेगी कि मैं आपके सभी सवालों के उपर अलग-अलग वीडियो बनाओ ताकि आपकी query solve हो सके